इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर दोस्तों एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। दोस्तों सभी मुख्य समाचार जानना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, मणिपुर के दो दिन के दौरे पर रवाना हुए कांग्रेस के नेता राहुल गांधी हिंसाग्रस्त राज्य में खोलेंगे मोहब्बत की दुकान। जी हां दोस्तों, बीते 55 दिनों से अधिक समय से मणिपुर में हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है। वहां की दो स्थानीय जातियों मैतेई और कुकी समुदाय के बीच में लगातार संघर्ष जारी है और इन सब के बीच में राहुल गांधी यहां पर मोहब्बत का पैगाम देने के लिए दो दिन के मणिपुर के दौरे पर रवाना हो गए हैं। एक तरफ केंद्र की मोदी सरकार है जो पूरे मामले पर बस यहां पर हिंसा होते हुए देख रही है, कोई भी कदम नहीं उठा रही है। PM Modi की चुप्पी पर कांग्रेस पार्टी ने भी कई तरह के सवाल खड़े किए, लेकिन इन सब के बीच में कांग्रेस के नेता राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान खोलने पहुंच गए हैं मणिपुर, जिसके बाद बीजेपी के अंदर हड़कंप सा माहौल है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। कांग्रेस में बढ़ेगा प्रियंका गांधी और सचिन पायलट का कद। खड़गे की टीम में प्रियंका गांधी, सचिन पायलट समेत तमाम दिग्गज नेताओं की होगी एंट्री। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के नए अध्यक्ष का चुनाव हुए आठ महीने का समय बीत गया है, लेकिन अभी तक सीडब्ल्यूसी का खुलासा नहीं हुआ है और अब जल्द ही पार्टी लोकसभा चुनाव के लिए टीम 2024 की घोषणा करेगी। इसमें कई नेताओं के शामिल होने और निष्कासन को लेकर के अटकलें लगाई जा रही हैं। दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सीडब्ल्यूसी में सदस्यों को नामित करेंगे, जैसा कि पार्टी ने अपने अधिवेशन में फैसला लिया था। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा फोकस प्रियंका गांधी पर है कि क्या वह पार्टी में कोई बड़ी भूमिका निभाएंगी। सूत्रों की माने तो कई विकल्पों पर विचार भी किया जा रहा है, जिसमें प्रियंका गांधी को महासचिव या फिर कांग्रेस का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करने की भी संभावना है। बताते चलें, हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में अपने सफल प्रचार प्रयासों से प्रियंका गांधी की ओर सबका ध्यान गया है। उन पर पार्टी की विश्वसनीयता और संभावनाएं पहले से काफी बढ़ी हैं, इसलिए मध्य प्रदेश में भी यहां पर कांग्रेस पार्टी ने प्रियंका गांधी को चुनावी मैदान में पहले ही उतार दिया है, जिसका फायदा कांग्रेस पार्टी को मिलना तय है आने वाले विधानसभा चुनाव में। ये यहां पर दोस्तों अपडेट आई। एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं।
विपक्षी एकता को लेकर के बड़ी अपडेट सामने निकल के आ रही है। 14 जुलाई को विपक्षी दलों की बड़ी बैठक शिमला या जयपुर में लग सकता है। राजनीतिक दलों का जमावड़ा, खबर आप लोगों को बताते चलें, विपक्षी एकता की कवायद के बीच विपक्षी दलों की अहम बैठक 14 जुलाई को होगी। इससे पहले यह बैठक 10 या 12 जुलाई को होनी थी। फिलहाल बैठक के लिए हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला को चुना गया है। हालाँकि अब खबर यह भी आ रही है कि यह बैठक शिमला की जगह जयपुर में भी आयोजित की जा सकती है। और इसके साथ ही बताते चलें आप लोगों को, बैठक का नेतृत्व कांग्रेस पार्टी करेगी। इस बीच हिमाचल कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने दावा किया है कि यह बैठक ही 2024 के लोकसभा चुनाव में जीत की नींव रखेगी। उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2003 तक देश में एनडीए की सरकार थी। तब एनडीए को सत्ता से बाहर करने के लिए शिमला में कांग्रेस का चिंतन शिविर हुआ था और इसका फायदा कांग्रेस पार्टी को मिला था और देश के अंदर कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत की सरकार भी बनाई और 24 के चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी अब पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी। भाजपा जनता के सामने पूरी तरह से बेनकाब हो गई है। ये यहाँ पर खबर सामने निकल के आई। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी का बड़ा दांव, सीएम भूपेश बघेल के धुर विरोधी टीएस सिंह देव बनाए गए हैं डिप्टी सीएम। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव काफी नजदीक है। कांग्रेस ने अपनी सरकार को बनाए रखने के लिए एक बड़ा दांव खेल दिया है। प्रदेश कांग्रेस और वर्कर्स के बीच में कोई भी गलतफहमी पैदा ना हो, इसके लिए भूपेश बघेल के धुर विरोधी टीएस सिंह देव को डिप्टी सीएम का पद दिया गया है। प्रदेश कांग्रेस में संतुलन बिठाने के लिहाज से ये काफी बड़ा दांव खेला गया है पार्टी की तरफ से। बताते चले जानकारी के लिए कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री के रूप में टीएस सिंह देव की नियुक्ति के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। ये यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले एक बड़ा कदम उठाया है, जिसके बाद भाजपा पूरी तरह से बैकफुट पर नजर आ रही है। इस बीच एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार और घोटाले को लेकर के PM Modi ने शिवराज को घेरा है। कमलनाथ ने किया बड़ा दावा, भाजपा खुद ही आई है बैकफुट पर। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भ्रष्टाचार और घोटालों को लेकर के विपक्ष पर किए गए हमले पर अपनी प्रतिक्रिया में कहा है कि मोदी का इशारा शिवराज सिंह चौहान की तरफ भी हो सकता है। राजधानी में संवाददाताओं ने कमलनाथ से पूछा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भोपाल में एक जनसभा में घोटाला और भ्रष्टाचार करने वालों पर कार्रवाई करने की गारंटी की बात कही थी। इस पर कमलनाथ ने कहा है कि उन्होंने कांग्रेस का नाम नहीं लिया, उनका इशारा शिवराज सिंह चौहान पर भी हो सकता है क्योंकि उनकी सरकार में कई घोटाले यहां पर हुए हैं। अब तो खुद PM Modi ही शिवराज को घेरने लगे हैं, ये कहना है कमलनाथ का। दोस्तों, इसके साथ ही एक और अपडेट आ रही है, जान लेते हैं।
राहुल गांधी पर झूठे पोस्ट कर कानूनी शिकंजे में फंसे हैं बीजेपी के नेता अमित मालवीय। कर्नाटक पुलिस ने दर्ज की है एफआईआर, अब किसी भी वक्त होगी गिरफ्तारी। जी हां दोस्तों, बताते चलें, बीजेपी नेताओं पर शिकंजा कसना शुरू हो चुका है। कर्नाटक पुलिस ने राहुल गांधी और कांग्रेस नेताओं के खिलाफ सोशल मीडिया पर झूठे और अपमानजनक पोस्ट करने के मामले में बीजेपी के IT cell के राष्ट्रीय संयोजक अमित मालवीय के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। अमित मालवीय पर बेंगलुरु की पुलिस ने अपमानजनक पोस्ट शेयर करने के एक मामले में यहां पर मामला दर्ज किया है। आरोप है कि अमित मालवीय ने राहुल गांधी के बारे में अपमानजनक टिप्पणी करते हुए कहा था कि वह खतरनाक गेम खेल रहे हैं, जिसके बाद कांग्रेस के नेताओं ने उन पर एफआईआर दर्ज करवाई। कर्नाटक के मंत्री प्रियांक खड़गे ने कहा है कि हमने बीजेपी के द्वारा संचालित झूठ की फैक्ट्री को बंद करने का निर्णय लिया है। बीजेपी के कार्यकर्ता लगातार फर्जी खबरें बनाते हैं, अब हम ऐसा किसी भी कीमत पर नहीं होने देंगे और इसके साथ ही सांप्रदायिक पोस्ट करने वालों से भी सख्ती से निपटा जाएगा। यह यहाँ पर कर्नाटक की सरकार अब एक्शन में नजर आ रही है। बीजेपी नेताओं के खिलाफ ताबड़तोड़ एफआईआर और एक्शन लिया जा रहा है सरकार की तरफ से कर्नाटक के अंदर। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट आ रही है, बताते चलें। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी से पूछा, ये किसका अमृतकाल है? महंगाई और बेरोजगारी पर साधा है निशाना। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने देश में बेतहाशा बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर एक बार फिर से PM Modi को दोषी ठहराते हुए आरोपों के कटघरे में उनको खड़ा कर दिया है। इसके साथ ही दोस्तों बताते चलें, यहां पर कांग्रेस के नेता ने केंद्र की मौजूदा नरेंद्र मोदी सरकार पर हमला करते हुए कहा है कि भाजपा सरकार के पास केवल एक ही काम बचा है और वह है कि देश के चंद पूंजीपतियों के संपत्ति में इजाफा करना, और वो इस काम में इस कदर व्यस्त हैं कि उसे गरीबों और मध्यम वर्ग का कोई ख्याल ही नहीं रह गया है। ये सरकार सिर्फ पूंजीपतियों के लिए लगातार काम कर रही है, ये कहना है राहुल गांधी का। इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें। और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।